Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की अमेजिंग भर्ती के बारे में, जो कि वैकेंसी रिलीज़ की गई है परमाणु ऊर्जा विभाग की दो डिपार्टमेंट की तरफ से। पहली डिपार्टमेंट है आपका E C I L, electronic corporation of India limited. दूसरी डिपार्टमेंट आपका N P C I L. N P C I L की ये न्यू वैकेंसीज है। पहले वैकेंसी सरकारी नौकरी की थी, ये ट्रेनिंग अप्रेंटिसशिप की है। एन पी सी I L यानी कि nuclear power corporation of India limited. दोनों डिपार्टमेंट की तरफ से अच्छी खासी पोस्ट पर वैकेंसीज निकाली गई है, जो भी ऑल इंडिया के ITI pass out, diploma और engineering B BTech candidate apply कर सकते हैं और बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये वैकेंसी ट्रेनिंग अप्रेंटिसशिप की है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देखो तो 500 पोस्ट पर बम्पर वैकेंसीज है, 500 से भी ज़्यादा पोस्ट पर वैकेंसीज है, तो मौका मत छोड़ना जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करते हैं कौन कौन से ट्रेड और ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल, किस ब्रांच के लिए किस ट्रेड के लिए कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज है, फॉर्म कैसे फिलअप करनी है, अप्लाई कैसे करना है, इसके बाद एनएसी करने के बाद क्या बेनिफिट्स होगा। मैं पहले बता दूं, अगर आप एनएसी करते हो जैसे कि एनपीसीआईएल में या फिर ईसीआईएल में, ईसीआईएल तो खुद सेपरेट वैकेंसीज निकालती है फॉर एनएसी वालों के लिए, जो एनएसी किया वही अप्लाई कर सकते हैं और ये वैकेंसीज बहुत अच्छी खासी निकलती है यहाँ पर ईसीआईएल की तरफ से। तो चलिए दोनों नोटिफिकेशन को हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले कहीं पर भी डाउट लगेगा तो बीच में आप पॉज करके कमेंट कर दें, आपको रिप्लाई जस्ट मिल जाएगी। ओके, बाकी बात आप अपना ट्रेड अपना ब्रांच ज़रूर कमेंट करके बताइएगा गाइस, ताकि मैं बता सकूं कि आप एलिजिबल हो या फिर एलिजिबल नहीं हो। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दो नोटिफिकेशन है। सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है ECIL में निकाली गई है, electronic corporation of India limited, वो सिर्फ ITI स्टूडेंट के लिए है। लेकिन हम पहले डिस्कस करेंगे एनपीसीएल का, nuclear power corporation of India limited, क्योंकि इस फॉर्म को ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी देखो, apprenticeship, trainee apprenticeship, trade train technician and graduate के लिए वैकेंसीज है। तीन अक्टूबर 2024 तक फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल ऑनलाइन फॉर्म आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। अब मैं ट्रेड बता रहा हूँ, ट्रेड को ध्यान से सुनिएगा और जितने भी स्टूडेंट हैं बीच में कोई भी डाउट लगे तो कमेंट करें। ट्रेड अप्रेंटिसशिप, ITI फिटर की वैकेंसी सबसे ज़्यादा है, टोटल 25 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट यहाँ पर आउट की गई है। उसके बाद ITI इलेक्ट्रिशियन की उससे कम 16 पोस्ट पर है। ITI इलेक्ट्रॉनिक की मैकेनिक की वैकेंसी 9 पोस्ट है। और अब आ जाते हैं Diploma वाले पे। उससे पहले जितने भी ITI पास आउट स्टूडेंट, ये तीन ट्रेड के लिए वैकेंसी है, but electronic corporation of India limited में बहुत सारा ट्रेड एलिजिबल होने वाला है, तो थोड़ा सा वेट कर लें। एक साल के ITI पास आउट स्टूडेंट इसमें अप्लाई करोगे तो 7,700 मिलेगी, जो आपकी दो साल के ITI वाले अप्लाई करोगे तो 8,050 रुपये आपको पर मंथ स्टाइपेंड मिलेगी। तीन अक्टूबर 2024 तक आपकी एज जो है 18 से 24 साल हो जानी चाहिए, उसमें 25 साल है और एज में रिलैक्सेशन सारे कैंडिडेट को मिलेगी, एक साल की ही ट्रेनिंग होगी। अब बात करते हैं technician apprenticeship for diploma candidate के लिए, तो मैकेनिकल की पाँच पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल की तीन है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दो है। इसमें आठ हज़ार पर मंथ स्टाइपेंड मिलेगी। अब सोच रहे होगे ITI की स्टाइपेंड से कम है Diploma की स्टाइपेंड। ऐसा क्यों? क्योंकि अप्रेंटिसशिप में गई अप्रेंटिसशिप ITI स्टूडेंट को ज़्यादा वैल्यू मिलती है Diploma के कंपेयर में। 18 से 24, 25 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं Diploma वाले। अब नेक्स्ट है ग्रेजुएशन वाले, जहाँ पर मैकेनिकल की यहाँ पर भी पाँच है, इलेक्ट्रिकल की दो है, सिविल के लिए दो है। नौ हज़ार पर मंथ स्टाइपेंड मिलेगी। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी हो डिग्री यानी बी बी टेक इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। इसकी एज लिमिट अठारह से छब्बीस साल है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है पचास। वेरियस वैकेंसीज के अनुसार आप देख सकते हैं, जहां पर पचास वैकेंसी सिर्फ ITI स्टूडेंट की वैकेंसी है, बाकी बात दस दस वैकेंसी इसमें है। तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है सत्तर और उसमें टोटल वैकेंसी है चार सौ सैंतीस पोस्ट पर, जो कि ITI टेक्नीशियन जो ECIL में वैकेंसी है उसमें। इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सारे कैंडिडेट को रिलैक्सेशन मिलने वाली है। मोड क्वालिफिकेशन सारी चीज़ें बताई गई है, रेगुलर होनी चाहिए। यहाँ पर भी आपकी selection same basis. Place of training में बात करूँ तो नरोरा पावर प्लांट कहीं पर भी हो सकती है। नरोरा मैं अधिकतर मान सकते हो कहीं पर भी डिवीजन होगा, बट नरोरा पावर प्लांट में ही आपकी दी जाएगी। स्टैंडर्ड ऑफ फिजिकल फिटनेस, तो हाइट आपकी मांगी जाती है एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर में भी इतना तो होगा ही, साढ़े पच्चीस किलो वजन तो सबका होगा यहाँ पे, और छाती का फुलाव यहाँ पर एक्सपेंशन के साथ यहाँ पर रखा गया है। सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा, जो भी कैंडिडेट है यहाँ पर जो उत्तर प्रदेश के नज़दीक है, कुछ डिस्ट्रिक्ट है यानी कि बुलंदशहर में पड़ता है नरोरा पावर प्लांट उत्तर प्रदेश में, अगर आप उसके 16 किलोमीटर के रेडियस में अगर आप रहते हैं तो आपको प्रेफरेंस मिलेगी, यानी कि आपको आरक्षण मिलेगा। ये आरक्षण इंडिया को बदतर से बदतर बनाया जा रहा है यार, सबके लिए एलिजिबल रखो ना, क्या दिक्कत है सब चीज़ में। फिर जैसे भी हो 16 किलोमीटर के अगर आप दायरे में रखते हैं, रहते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स यहाँ पर देखने को मिलेगी। मेरिट बेस पे सिलेक्शंस होगा, जो अभी आपकी शॉर्ट लिस्टेड की जाएगी उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। NPCIL करियर पे जाके आप यहाँ पे कोई भी फॉर्म अप्लाई करें। डायरेक्टली आते हैं फॉर्म में, ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे विजिट करनी होगी। यहाँ पर ITI स्टूडेंट को अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे अप्लाई करना है और Diploma स्टूडेंट को NHRD पोर्टल पे जाकर यहाँ पर अप्लाई करना होगा। एंड इसकी वेबसाइट पे जो NPCIL वेबसाइट है उस पर विजिट करके आपको तीन अक्टूबर 2024 तक अप्लाई करना होगा ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो आपके लिए अच्छा खासा टाइम है, अप्लाई करें। और कहीं पर भी आपको डाउट लगे फॉर्म फिलअप करने से रिलेटेड कमेंट करके बता सकते हैं। इस्टेब्लिशमेंट देख लो, इस्टेब्लिशमेंट कोड वगैरह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी को देख के अपने ट्रेड से अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो ये रही NPCIL की डिटेल, कहीं पर भी डाउट लगे कमेंट कीजिएगा। अब चलिए चलते हैं ECIL की ओर। सो एवरीवन, ये है ECIL electronic corporation of India limited, और इसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट है, ऑलमोस्ट चार सौ सैंतीस पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है। आप देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है चार सौ सैंतीस, जहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की सबसे ज़्यादा पोस्ट है। लेकिन एक चीज़ का इसमें रिस्ट्रिक्शन है, इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। मैं इसमें पहले बता दूं, इसीलिए मैंने NPCIL का पहले दिखाया था। इसमें ओनली तेलंगाना स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बाकी बात देख लो, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की सबसे ज़्यादा पोस्ट है, टोटल 112 पोस्ट पर वैकेंसीज है, क्योंकि डिपार्टमेंट ही इलेक्ट्रॉनिक का है। इलेक्ट्रिशियन के लिए सत्तर है, फिटर की भी सत्तर है, आरएनएसी के लिए सत्रह, टर्नर के लिए सत्रह, मशीनिस्ट की सत्रह, मशीनिस्ट ग्राइंडर के लिए तेरह, कोपा की पैंतालीस, वेल्डर की बाईस, पेंटर की चार। टोटल नंबर पोस्ट है चार सौ सैंतीस। वन ईयर की ट्रेनिंग ये भी है। यहाँ पर अठारह से पच्चीस साल एज लिमिट है। अब जो भी स्टूडेंट एनसीवीटी से पास आउट हैं, ITI वाले अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए जाना होगा। ये जो फॉर्म है आपको Npcil की I mean sorry apprenticeship portal पे जाके विजिट करके ये फॉर्म अप्लाई करना होगा, जिसकी लास्ट डेट है उनतीस सितंबर 2024। ओके, तो कोई भी डाउट है आपके मन में तो कमेंट कीजिएगा। एंड डेट ऑफ ज्वाइनिंग के बारे में यहाँ पर सिंपली बताया गया है, एक नवंबर से आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। एक चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखें कि तेलंगाना वाले अप्लाई कर सकते हैं, ये मैं पहले बता चुका हूँ। ओके, तो दोनों नोटिफिकेशन आपने देख ली, इनमें से जिसमें आप एलिजिबल हैं अप्लाई करें। अगर आप Npcil में तो सारे कैंडिडेट अप्लाई कर दो अगर आप एलिजिबल है तो। बाकी बात इसमें ट्रेड ज़्यादा था, वैकेंसी भी ज़्यादा थी, बट क्या करें, इसमें तेलंगाना स्टेट को काफ़ी ज़्यादा मिला है आरक्षण और वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एक चीज़ तो अप्रेंटिसशिप ये सब कंपनी निकालती है, दूसरी स्टेट आरक्षण दिए दिया जाता है। अगर स्टेट नहीं मिलता तो लोकल को मिल जाता। तो ये इंडिया में बहुत ख़राब है। अगर करनी है तो सबके लिए रखो। बेरोज़गार सिर्फ तेलंगाना वाला नहीं है, बेरोज़गार ऑल ओवर इंडिया का है। और अप्रेंटिसशिप करने के बाद जॉब्स मिलनी चाहिए। क्या बार बार ये अप्रेंटिसशिप निकालती है ये पता नहीं। गवर्नमेंट स्टूडेंट का मजाक बनाती है। जब भी वैकेंसीज निकलेगी तब मान लो कि इलेक्शन, अभी देखो ना झारखंड में भर भर के इलेक्शन दे रहा है, वैकेंसीज निकल रही है, एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराए जा रहे हैं, एग्ज़ाम्स है, इलेक्शन है, नहीं तो कोई पूछने वाला नहीं स्टूडेंट को इंडिया में। ओके गाइस, बाकी बात देख लो, अप्लाई करना है, सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद मिल जाएगी। कुछ डाउट है तो कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।